जहें माई डियर फरेंडा क्या ले आज हम देखने माले हैं डी फार्मा फर्स्ट इयर का फार्मा सुटिक्स का यानि चैप्टर नमबर आपका पांच है जो आप यहां से देख सकते हैं क्या चैप्टर नमबर च्छा के उपर आपका चैप्टर नमबर पांच एक दसमलो चार यानि कहा था immunological product हमने सबसे पहले immunological product को cover करेंगे इसमें अच्छे से उसके बाद vaccine तथा sera को भी हम consider करेंगे इसमें ठीक है अब इसी को हम इसमें से पहले देखते है immunological product होता क्या बेटा ठीक है तो देखिए immunological product को हम इसमें आज detail में देखने वाले हैं और एक video आपका vaccine पे सेरम पर बनके तयार हो जाएगा ठीक है तो यह था तुम्हारा पहला immunological product कहां पहले इंट्रोडक्शन पूरा डीटेल में देखने माले हैं उसके बाद यानि immunological product को कैसे ही storage किया जाता पिछले साल का question उठाके देखेंगे storage आप यानि storage आप the immunological product immunological product को कैसे ही storage किया जाता इसमें पूरा डीटेल में एक question पूछा गया था ठीक है अब यह हो गया अब इनका classification active हो गया पैसी हो गया डाइगनोसिस हो गया इसे further divide के रिया उससे हम एकदम detail में देखने वाले हैं और इसका खुद का क्या हो गया एक ना यानि सबका क्या करेंगे एक example एक से दो example लिख धर किया जाएगा ठीक तो इतना आपको समझ में मतलब इस बीडियो में इतना चीज आपको consider करने वाले हैं ठीक है तो चलिए start करते हैं आपका प्यारा सा बीडियो immunological product यह आपके सामने है immunological प्रोडक्ट का note अब लिखिए क्या होता है immunological मतलब इसे परतिरच्छी यानि हि स्ट्रॉंग करता है थोड़ा सा लड़के उसे मार देती है ठीक लिखा क्या है यानि पहला पॉइंट लिखा पॉइंट इस वाइज आप देखते चले जाएए लिखा है इट आद प्रिपरेशन वीच आर यानि वीच आर इम्यून हो गया ठीक है इम्यून फार्द प्रिपरेशन आप डिजीज मतलब क्या कर देते हैं मतलब एक ऐसा प्रिपरेशन जो हमारी इम्यूनिटी को प्रिपरेशन करें किसे डिजीज से लड़ने में ठीक है इस्ट्रॉंग भी यहां से आप लिख सकते हैं पहला पॉइंट सिंपल सा क्या कर देते है एक ऐसा product जो किसी भी disease को mãरने तद पिर्वेंट करने लिए यूज किये जाता हूँ हम immunological product वोलते हैं ठीक है है अब जैसे example में आ सकते है वैक्सीन आ सकता है एक्जांपल में आपका वैक्सीन आ सकता है जो vaccine किसके लिए होता further यानि किसका यूज करते हैं वैक्सीन का Integration d regulate के लिए हो सकता है है या इनटी सीरम भी हो सकता हूए फार्द को पूछ्म यानि का की सकता है इसी से भी थी मारने के लिए हम मशली बैक्टीरिय और सबढल यह सब यूज करते हैं ठीक है मतलब यह अब adrenaline progress गित्रे तरद से आपके हो सकते हैं ठीक है अब क्या लिखा रहना है यहां से नीचे लिखा हुआ jść आफ Daddy Rio लोजिकल प्रोड़क्त देखा जाया तो आप गाँ यानि एक bai लोजिकल प्रोड़क्त होुत not a यह bai जो भी biological product होता हो किसका होता है प्रोटीनियाशी निचर का उता है मतलब तो यह आर गनीजम है उसकी protein निछर को हम अच्छे से समझ लेते हैं उसी के पड़ दे हम एक immunological product बनाकर तयार कर देते हैं मगर अब ही तब एक ऐसा तुम्हारा क्या हुआ полов है जो protein नीचर भी नहीं है जो polyomyelitis polyomyelitis यह polyomyelitis एक वैक्सीन है जो आपका protein में नेचर का नहीं है तीक है अब क्या जो भी आप वैक्षीन लगंगाने गये,चितने भी ऐमैग्य का परोड़ेशन परोडक्ट होते हैं,बशले वा ईंजेक्षन से मतलब सिरिंजी ले उसके द्वारह क्या है, देते हैं हमारे सरीर में इंटर करा देते हैं हमेशा क्या होता परेंटल मतलब इंजेक्शन के फार्म में ही हमेशा पाया जाता आलमोस्ट लग भग लग बग अन्ठानवे से 99 परसें और उसमें से उसका एक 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 सेप्ट या नहीं तुम्हारा क्या हो गया यह वाला पोर्शन है जैसे पोलियो मिलाइटर जो क्या कर दे आता है गाँ गाँ पे आके इंजेक्शन के दोरा नहीं बूद बूद पिला जाता लोगों को है की नहीं दो अग Southern के तौके इंजेक्शन के फानमें दिया जाता है तो क्या कर देता है बहुत सारा डिस अड़िस को मिलता है तो इसलिए क्या करते हैं इसे के ओरल के फांवे सदीयों से पिलाते हैं यहीं चले आ रहे हैं हमुआ है न इसंए बॉलते थे मतलब यह जो है आपको पोलियो यह वी तुम्हारा बच्पन मुंद्र क्या होती ही थे अधर से आब हो आफ 많 लगा लेते थे कि यह बच्चा पी चुका है ठीक तो इमिलोजिकल प्रिप्रेशन होता है मुश्टली मुश्टली करता पैरेंटल डोजेश फार्म में ही देखने को मिलता मगर पोलियो मिलाइटेश इसका अपसेप्शन जो और रूट के द्वारा बच्चों को दिया जाता ह इतना था आपके बारे में किसके इमिलोजिकल प्रोड़क्ट के बारे में यह वाला अवी एक्जामपल याद रखिएगा मेरे भाई ठीक है चलिए अब यानि इमिलोजिकल प्रोड़क्ट को इस्टोरेज कैसे करना देखिए इस्टोरेज कैसे करना तो आपको एकदम थीक हम लोग दिल्ली में गए थे वहां पर एक मेटकरली स्टोर पे तो यह क्या होती है जैसे हमारी यह आख्शीटोसीन हो गया आधरी इंजेक्शन जो आता है जो mostly MRI logical होता, तो फो एक सिन्हों हो गया तो क्या कर देते थेllers, एसे गत्ते के और ऐसे ढाल देते थे, नै, हम वहाँ जब गैया थे तो, क्या रोता था, उसे अच्छे से आईज पैक के अंदर, ऐसे आईसपई के अंदर अच्छे से यसे बांड करें लगा देतें यह ईसी के बीच लगा देते थे लो उरा बर लगा देते उसमें वो आता था मतलब उससे करें यमार था यह मा dif ओसा और फाओ अपनी यूपी और आमें काई कट्यों शedd STAR टे抗 जाओ ओस क्या होता है मतलब उसकी पोटेंसी मतलब उसकी कैपसीटी वहीं आदा खराब हो गई खराब हो गई लगाएंगे ठीक यह तुम्हारा काम होगा अपनी यूपी था बिहार वगरा में देखेंगे अभी भी बहुत सारा चीजे दोखा मारी वगरा है मेडिसीन की अंडर थी तो यह सारी चीजे होती हो क्योंकि ब्रांड चीज चाहते हैं मतलब यह ब्रांड है तो ब्रांड में ज्यादा फायदा नहीं है ठीक है अपने यूपी ओ अगर हम देखेंगे सब किसान भाई है जो क्या करते विचारी को लूटते हैं मगर ऐसा भी नहीं करना चाहिए दिक मानावता होती है आपके अंदर होनी चाहिए ठीक तो चाहिए नहीं को कि नहीं करना तो लिखायाakah फिसे ध्यानina का क्या से कर देगा लूज्ऌिक है जैसे माना लेते हैं वो work कर रहा है 100% तो उसमें से क्या यदि आप अच्छे storage नहीं रखेंगे तो उसमें जो भी living या non-living से बनाया गया है कोई .. micro organism से बनाया गया तो वह जाले ते मले कुनिया तो 15 degree Celsius पर या 15 इतने गर्मी में लोग दोड़ा रहे हैं गत्ते में रखके कितना चालिस चालिस डिग्रेट मतलब आधा से उपर क्या होता जो माइक्रो आर्गिनीजम उसे बनाया गया वैक्षिन ओभी इनेक्टिव फार्म में हो जाता अपनी प्रपर्टी लास कर देता दो चार पर्चन नाम के लिए कि वह लगा दिये जाते हैं ठीक इतनी लिगों धाधली होते हैं जैसे उस पे यह कुट्टे वाला इंजेक्शन होत आप यहां से बताय गया कि यदि हम इन लोजकल प्रड़क्ट को अच्छे सी स्टूरेज नहीं करेंगे अच्छे स्टूरेज नहीं करेंगे तो अपनी प्रटेंशी को लास कर देगा नेस्ट पॉइंट प्वाइंट क्या लिखा दर प्रिपरेसं आफ दप्रिपरेशन living cell and prevent the denaturation of protein that of the antigen and bonty body देखिए point आप लिख के देहां से दे दिया कहने का मतलब यहादी prevention आप क्या करें यानि preservation of the potency मतलब बहुत ही important है क्योंकि वह important है protein मतलब जो भी vaccine बनाएगा तो protein से बनाएगा है protein को क्या कर देते हैं एक temperature हो तक इसी पर इस्टेबल लाएगा उससे एदि फ्लेक्चिवेट किया मतलब ज्यादा देर तक इदि फ्लेक्चिवेट किया तो क्या करेंगा vibration होगा और living cell तुमारे क्या हो क्या हो क्या प्रिवेंट करेंगे denature मतलब उनकी nature क्या हो जाएगी खतम हो जाएगी denature हो सकता आप प्रोटीन का जिसे एंटीजन और एंटीबोडी वर्क ही अच्छे से हमारे बोडी के अंतर नहीं कर पाएंगे ठीक तो यह तुमारा क्या होता प्रोटीन के बारे यानि इसके बारे इसके बारे पर क्या लिखा है रिड़क्षन आप रिड़क्षन इन पोटेंसी इज डू टू द़ कीमिकल चेंजर वीच इज आदर डैरेक्टली परकोशनल तु टंप्रेचर आप इस टोरेज का यानि आपका यानि है मतलब काल प्रोड़क्ट हैसकी इन पर आरट यह हो जाएक हर एक दिखेंगे लिखारा था कि आप इसे फ्रीजिंग पॉइंट प कर रेक्क होगी ए चार्व से पांच दिग्री सेल्सियस पर आपको रखी है अब बता यह उसमें नहीं रखके लेकि आ रहे हैं गत्ते में रखके ला रहे हैं थाईली में रख लिए तो बताव टंपरेचर मेंटेन हो रहा है नहीं हो रहा है तो वही चीजें सा क्या होती है उसके जो यानि केमिकल से हायर लेवल पे था अगर आप क्या करने हैं पैसे के चालच में लालच के चाल यानि लालच के कारण से हम कहां से कहां चले जा रहे हैं तो यह सब थोड़ा बहुत सोचिए ठीक है तो यह टंपरेचर मेंटेन करिए जिससे आपका इमिलोजिकल प्रॉडक्ट आपसे लिख दिया गया साप साप की इमिलोजिकल प्रॉडक्ट को रूम टंपरेचर पे हमेशा नीचे ही नीचे रखना है अब डिपेंड करता किस तरह का आपका क्या है वो वैक्सीन मतलब इमिलोजिकल प्रॉडक्ट है ठीक है तो इस सब के बारे में आप थोला सा ध्यान देज ठीक है अब लिखा क्या है इत इस डिस्क्राइब डैट आल इमिलोजिकल प्रॉडक्ट सुट बी स्टोरेज इन रिफरीजेटर देखो साप साप यहां से लिख दिया की मतलब जितने भी आपके यानि इमिलोजिकल प्रॉडक्ट होते किसमें स्टोरेज करना है आपको देखेंगे अब तो उसमें भी यानि उसमें फुली यह सी होनी चाहिए रिफरीजेटर होना चाहिए उसमें रखके आते मगर रखते ही नहीं मतलब कि वह इसा गाड़ी बनाने का काम कर रहा है ठीक है तो यह सब मत करिए ठीक है देखो डिजारेबल आप इमिलोजिकल साप साप लिखा कि जितने भी इमिलोजिकल प्रोडक्ट है सुड भी स्टोरेजिन रेफरीजेटर उन्हें रेफरीजेटर में स्टोरेज करना ही करना है ठीक है तो यह सब ध्यान दीजिए चलिए और नेश्ट ठीक अब लिखा क्या दे मेजार्टी आफ आइपी मतलब जितने इंडियन फार्मा को भी है जैसे बैक्टीरियल हो गया वैक्सीन हो गया बैक्टीरियल टॉक्साइड हो गया एंटी टॉक्सिन होगा सुड भी स्टोरेज इन डार्क रूम रिट कितना देखी ए लिख भी रखा मेरे भाई देखिए जिदने भी आई पी कि अकॉर्डिंग चैंब होते हैं उन्हें जा दार्क रूम मैं को सब घूम रहे हैं ठंडी में चले तो चलता अब यहां पर गर्मियों में भी लोग क्या कर देते हैं वैक्षिन को ऐसे ले की लोग भूमते हैं ठीक इतने लापरवाह हैं बताईए कहां होने माला कुछ ठीक आप सुधर यह हम सुधर ने तो सब कुछ होने क्या सरकार ही है उन्हें पैसा मिल ला प्राइबेट में मोस्ट आप देखेंगे थोड़ा बहुत केर करते ने तो ना के बराबत पैसे तो सब कुछ ठीक तो ही करते हैं लोग अब इतने सब हो गया है तो बताईए क्या किया अब देखें आप होने वाले हैं अगला जनरेशन आप एकदम अच्छे से यह सब चीट पढ़े हैं थोड़ा बहुत आप केर करिएगा ठीक है जिससे हेल्थ थोड़ा सा अपने इंडिया का इंप्रूब हो सके ठीक है अब देखो लाइट यूजूली यानि क्या अचलरेशन एंड डिकमपोजीशन आई-पी मतलब यदि ल लाइट रिसिस्टेंस गलास मतलब क्या होता एक अमबर कलर का गलास हाता जैसे मा लेते हैं आपका फ्रीजिंग पॉइंट है मतलब अच्छे से फ्रीजिंग नहीं कर दो मतलब आप लेकि जाए चलता ठीक नहीं आईस क्यूब होगा रहा है तो क्या कर ये एक डार्क रूम होता उसमें रखिए उसके लिए तरह इस पेसल गलास आता उसमें रखिए उसके साइट सारी में जैसे वह गलास देखेंगे ना तो ये क्या होता ये गलास हो गया इसके उपर यहां पर क्या होता इसके बीच में गैप कर दिया जाता है और ऐसे धकन बना दिया जाता इसमे भी आलाउँ किया जाता कि आप उसे आइस में लेकर चलिए कि अगर मोप तोरेज आप immunological product आप याद रखिएगा लिखा क्या फार active immunization दूसरा मतलग इसे यानि classify किया गया फर्दर तीन में active immunization, passive immunization और diagnostic यानि against agent इनके बारें लगाया गया तो देखिए तीन होता active, passive और diagnostic तीन याप याद रखिए ऐसे पढ़ते चलिए याद रखते चलिए कोई tension नहीं है, active को further divide किया गया, passive को भी further divide किया है, diagnosis का केवल example दिया गया, ठीक तो active immunization को further divide किया गया, सबसे पहले bacterial vaccine, दूसरा viral vaccine और दूसरा preparation आप content toxic, bacterial vaccine नाम से ही पतम जो bacteria के against work करता है, bacteria के against तुम्हारा क्या हो जैसे BCG का टीका होता है, BCG को जो vaccine होता है, bacterial disease और active immunization के अंतरग आता, cholera हो गया, typhoid हो गया, यह सब bacterial vaccine के अंतरगत आते है अँग है, अब याणि viral disease के अंतरगत के आते है, smallpox हो गया, smallpox हो गया, smallpox साब का सबसे बहीं, यानि mum स भी आता है, mums स भी आता है, यह सब viral disease के अंतरगत आते है, то viral ricatuz, इत के मतलब viral, यह था एक्टियम घ्नायजेसन पर चलते हैं, सबसे पहले दर रखा एंटी टॉक्सिन, एंटी टॉक्सिन में आपका दिप्थीरिया और टीटनस दो एक्जामपल है एंटी वारल में देखा जाए तो रैविज आपका यानी पैसियू के फाम में यूज किया जाता है रैविज इंजेक्शन जो कुट्टे के काटने पर लगता है एंटी बैक्टिरियल सीरम तो उसका जैसे किसी पर्सन को ज्यादा दिक्कत होती तक करतें प्लाजमा चपादानिक पर्सट्चाहिएं। ठीके सटेक टॉक्सिन इसमें यूज किया जा जाता है उल्ट टूबर कॉली मतलब जो पहले जो होते थे हैं किसके यूज ऊवर्ड टूबर कॉली मतलब क्या होता जह वह वाले हैं जी क्या बोलते हैं ृम टूबर कॉलोսिस वाले उस आपका प्यारा सा चैनल है फार्मेसी भाई आपके प्यार और सपोर्ट से ये बनाया गया है ठीक है आप थोड़ा सा सहयोग करेंगे तो इसे कहीं आपको क्या कर दीगा बेटर से बेटर एजुकेशन तथा मेडिकल के छेतर में आपको सब कुछ इजी फार्म में परवाइड कराने का उद्देश हमारा है ठीक है तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में नेस्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई एंड टेकेए